Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? भाई गर्मियों का टाइम आ चुका है और गाड़ी अगर हमारी बाहर खड़ी रहती है ना तो उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं भाई कि जो गर्मी की वजह से डैमेज हो जाती हैं। और भाई हमारा क्या होता है कि गाड़ी जब हम बाहर खड़ी करते हैं ना तो कुछ टाइम बाद गाड़ी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो कुछ ऐसे प्रिवेंटिव टिप्स आपको बताऊंगा ना जिससे कि आपकी गाड़ी का जो टेम्परेचर है आप जल्दी से ठंडा कर सकेंगे, और साथ ही साथ कुछ प्रिकॉशन जो आपको गर्मियों के टाइम पर लेने हैं अगर आपकी गाड़ी बाहर खड़ी रहती है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, गर्मियों का टाइम में क्या होता है कि जब आप गाड़ी बाहर खड़ी करते हैं ना तो गाड़ी का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाता है, स्पेशली दिन के टाइम पे। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है ना, कोशिश करें कि अपनी गाड़ी को आप किसी छायादार जगह में या भाई किसी ऐसी जगह पे खड़ी करें जहां पर डायरेक्ट धूप ना पड़ती हो। अब स्पेशली दिन के टाइम पे क्या होता है ना, गाड़ी का जो टेम्परेचर है बहुत स्पीड से बढ़ता है और अगर बाहर आपका सपोज 35 डिग्री है ना तो अंदर वो 50-55 डिग्री भी पहुंच सकता है, क्योंकि गाड़ी के अंदर ना एक टाइप से ग्रीन हाउस टाइप का इफेक्ट हो जाता है जिससे कि टेम्परेचर बहुत स्पीड से बढ़ने लग जाता है। तो भाई अगर आपकी गाड़ी छाँव में खड़ी रहेगी ना तो किसी भी टाइम अगर आप गाड़ी पर बैठेंगे ना तो गाड़ी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ेगा नहीं, थोड़ी बहुत गर्मी रहेगी पर वो जल्दी से ठंडी भी हो जाएगी। तो कोशिश करें गाड़ी को शेड में लगा के ही जाएं, और अगर आपकी गाड़ी घर में खड़ी है, पार्क है, तो कोशिश करें ऐसी जगह पे पार्किंग करें जहां पर कि थोड़ा छाया रहे। आप एक अच्छा सा पार्किंग स्पेस बना सकते हैं, कवर कर सकते हैं गाड़ी को, और भाई गाड़ी इससे सेफ रहेगी। अब देखिए दूसरी प्रॉब्लम जो आती है ना वो आती है रिलेटेड गाड़ी के कलर से। अब देखिए डार्क कलर के साथ ना सबसे बड़ी दिक्कत यह है, एक तो उसकी मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा होती है, और दूसरी चीज़ जब वो लंबे टाइम तक धूप में खड़ी रहती है ना तो उसका जो कलर है वो फेड होने लग जाता है। अब देखिए जो डार्क कलर्स है ना, स्पेशली आपका ब्लैक हो गया, रेड हो गया और ब्लू हो गया, इन कलर के साथ ये प्रॉब्लम है ना कि भाई धीरे धीरे टाइम के साथ ये फेड होना स्टार्ट हो जाते हैं। अब वो कितना फेड होते हैं भाई वो डिपेंड करता है कि वो कितने टाइम तक धूप में खड़ी है। अब ज़्यादा टाइम तक अगर वो धूप में खड़ी रहेगी ना तो उसके ऊपर का जो क्लियर कोट है वो ज़्यादा निकलने लग जाएगा और भाई गाड़ी जो है एकदम से फेड लगने लग जाएगी, जो उसकी शो है ना जो डार्क कलर की वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब ऐसा नहीं है कि जो लाइट कलर्स हैं जैसे आपका सिल्वर हो गया, ग्रे हो गया, वाइट हो गया, इनमें भाई फेडिंग नहीं होती है। फेडिंग होती है पर ये कलर इस टाइप के होते हैं ना कि ये ज़्यादा ना फेड दिखते नहीं है, क्योंकि ये लाइट कलर्स हैं, इनमें ज़्यादा जो अगर आपका क्लियर कोट उड़ भी जाता है तो उतना विजिबल नहीं होता है। अगर आपने अपनी गाड़ी की पेंट की लाइफ को बढ़ाना है ना तो भाई ध्यान रखें गाड़ी को जब भी आप पार्क करें हमेशा कवर करके रखें। अगर लंबे टाइम तक भी गाड़ी खड़ी रह रही है तो उसके ऊपर कवर डाल के रखें, ताकि जो है जो सूरज की रोशनी है ना डायरेक्टली उसके पेंट पे असर ना करे और आपके जो कलर की फेडिंग है ना वो समय से पहले ना हो जाए। अब इसमें दूसरी चीज़ ये है ना कि गाड़ी आपको कवर इसलिए भी करनी चाहिए क्योंकि भाई गाड़ी जो है डस्ट से भी प्रोटेक्टेड रहती है, और गर्मियों के टाइम में क्या होता है गाड़ी का जो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ना उसको भी काफ़ी हद तक जो कवर है वो रोक देते हैं अगर आपने अच्छी क्वालिटी का कवर यूज़ करा है। अब एक और चीज़ इसमें आती है भाई कि जो गाड़ी के वाइपर्स होते हैं। अब देखिए गाड़ी के वाइपर्स की जो लाइफ होती है ना यूजुअली छः से आठ महीने तक वो चलते हैं और आपको हर सीज़न में स्पेशली बरसात से पहले उनको चेंज कराना होता है।
अब अगर आप अपनी गाड़ी को खड़ी करके छोड़ रहे हैं गर्मियों के टाइम पे और वही वहाँ पर धूप ज़्यादा पड़ती है तो आप कोशिश करें कि भाई उसके जो वाइपर्स है ना उसको थोड़ा सा रेस कर दीजिए। अब इसका रीज़न ये है ना कि भाई जो वाइपर की ब्लेड्स होती है ना वो रबड़ की बनी होती हैं और जो गाड़ी का जो ग्लास है ना ये बहुत ज़्यादा स्पीड से गर्म होता है और भाई ये काफ़ी देर तक गर्म रहता है और जो रबड़ इसके डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में रहती है ना वो वहाँ से टूटने लग जाती है। तो भाई उस चीज़ का आप ध्यान रखें। कुछ टाइम बाद आपको वो चेंज कराना ही होता है, पर अगर आप प्रिकॉशन नहीं लेंगे ना तो भाई वो समय से पहले ख़राब हो जाएंगे और भाई उसका भी आपको टाइम टू टाइम रिप्लेसमेंट कराना पड़ेगा। तो भाई इस चीज़ का ध्यान रखें, वाइपर हमेशा रेस कर दीजिए, फ्रंट वाइपर है या बैक वाइपर है, सबको आप रेस करके रखें खड़ी गाड़ी में, स्पेशली गर्मियों के टाइम पे। अब देखिए इसमें एक और चीज़ आती है भाई, गाड़ी जब आप धूप में खड़ी करते हैं ना गाड़ी का टेम्परेचर बहुत स्पीड से बढ़ने लग जाता है। अब उसको कम करने के लिए बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि फ्रंट के जो विंडोज़ है उन्हें रोल डाउन कर दीजिए, कोई बोलता है बैक की विंडोज़, कोई बोलता है डायगनल विंडोज़। ये काफ़ी हद तक सही भी है, पर क्या वो एक्यूरेट तरीका है जिससे कि भाई आप गाड़ी का टेम्परेचर एकदम से डाउन कर सकते हैं। अब देखिए इसमें भी दो कंडीशन है। एक तो भाई जब भी आप अपनी गाड़ी में बैठें, जब आपकी गाड़ी गर्म हुई पड़ी है बाहर पे खड़े खड़े, तो भाई उसमें एकदम से अंदर बैठने की कोशिश ना करें। आपको क्या करना है, आप अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोलें, थोड़ा सा जो अंदर की गर्म हवा है ना उसको बाहर निकलने का मौका दें और उसके बाद आपको जो भी प्रोसीजर करना है, अपनी गाड़ी का AC चलाना है या विंडो डाउन करने हैं, वो आप उसके बाद करें। ऐसा नहीं कि आप गाड़ी के अंदर बैठ गए उसके बाद आप विंडो रोल डाउन कर रहे हैं और उसके बाद आप जो भी प्रिकॉशन है AC वगैरह चला रहे हैं वो आप कर रहे हैं, क्योंकि उससे होता क्या है कि गाड़ी के अंदर ना गैस बन जाती है। अब वो गैस किस चीज़ की होती है भाई, अगर आपने सीट कवर लगाए हैं, पीयू रैक्सिन जो भी चीज़ है लेदर के, उनसे भी हार्मफुल गैसेज निकलती हैं जब गाड़ी गर्म हो जाती है। साथ ही साथ बात करें गाड़ी के जो प्लास्टिक्स होते हैं ना आपके डैशबोर्ड में, आपके दरवाज़ों में, तो इन प्लास्टिक से भी हार्मफुल केमिकल की जो गैसेज होती है ना वो निकलती हैं, जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। ये ज़्यादा इफेक्ट तब करती हैं जब गाड़ी एकदम गर्म हुई पड़ी रहती है और आप एकदम अंदर बैठते हैं ना, तो तब ये ज़्यादा असर करती है। तो आप कोशिश करें कि गर्म गाड़ी में एकदम अंदर बैठ के उसे ठंडा करने की कोशिश ना करें, थोड़ी देर दरवाजे खिड़कियाँ खोल दें, गाड़ी को थोड़ा देर गर्म हवा निकलने दें, उसके बाद ही अपना AC वगैरह ऑन करें। अब देखिए AC ऑन करने का भी टेक्निक होती है। ऐसा नहीं है कि आप गाड़ी में अंदर बैठे और खड़ी गाड़ी में आप AC चला रहे हैं तो भाई आपकी गाड़ी एकदम ठंडी हो जाएगी। अब इसका आपको एक सीक्रेट बताता हूँ, जब भी आप गाड़ी में बैठते हैं ना तो भाई गाड़ी में जो AC है ना, AC जब भी खड़ी गाड़ी में चलेगा तो वो उतना इफेक्टिव नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि आप भाई कहीं धूप में खड़े हैं, आपने गाड़ी खड़ी रखी है और AC चल रहा है उसमें, तो भी आपके पसीने छूटने लगेंगे। अब इसका कारण क्या है ना, क्योंकि खड़ी गाड़ी में जो होता है अपना कंप्रेसर और कंडेंसर जो होता है वो पूरी एफिशिएंसी के साथ काम नहीं करता है। उसको क्या होता है कि उसमें जो एयर है जिससे वही वो ठंडा होता है ना, वो उसमें नहीं मिल पाती है उसे पूरी तरह से, जिसके कारण वो भाई अपना वर्क जो है उसे हंड्रेड परसेंट तरीके से नहीं कर पाता है।
अब देखिए, खड़ी गाड़ी में आप AC चलाएंगे ठंडा तो वो करेगा, पर उसकी एफिशिएंसी काफ़ी हद तक गिर जाती है। तो भाई इसका सबसे अच्छा तरीका होता है, अगर आपकी गाड़ी का AC जो है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव आपको यूज़ करना है तो आपकी गाड़ी चलती रहनी चाहिए, तब आपका AC जो है वो मैक्सिमम एफिशिएंसी पे काम करता है। अब यही चीज़ आप अप्लाई करिए गर्म गाड़ी में, जब गाड़ी गर्म हुई पड़ी है तो भाई उसमें क्या है, जब आपकी गाड़ी आपने दरवाजे खोले, थोड़ा सा हवा निकल गई बाहर पे, उसके बाद आप अपनी गाड़ी को थोड़ा सा चलाना स्टार्ट करें। जब आप गाड़ी को थोड़ा सा चलाएंगे और उसके बाद आप अपना AC यूज़ करेंगे ना, तो AC जो है ज़्यादा एफिशिएंसी से काम करेगा और टेम्परेचर जो है गाड़ी का वो ज़्यादा स्पीड से गिरेगा। तो भैया आप तब आप डिफरेंस देखना, ये मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस कराया है कि चलती गाड़ी में AC की जो एफिशिएंसी है ना वो अलग ही लेवल पे पहुंच जाती है। वही बात करें खड़ी गाड़ी में ना तो वो उतना इफेक्टिव नहीं होता है। दूसरी चीज़ इसमें यह है कि भाई गाड़ी को जल्दी ठंडा करने के लिए आपको क्या कॉम्बिनेशन यूज़ करना है। देखिए भाई इसमें काफ़ी सारे कॉम्बिनेशन आप यूज़ कर सकते हैं। आप अपने विंडोज़ को डायगनली खोलिए, ऐसा नहीं कि आपने आगे की दो विंडो खोल दी तो आप सोच रहे हैं कि गाड़ी ठंडी हो जाएगी, नहीं, उसे क्रॉस वेंटिलेशन नहीं मिलेगा। आप कोशिश करें अपने डायगनल विंडोज़ खोलिए। अगर मैं अपनी साइड की विंडो खोल रहा हूँ ड्राइवर साइड की, तो आप पीछे के जो है लेफ्ट साइड के जो पैसेंजर है उनकी विंडोज़ को ओपन करें ताकि जो है एयर पैसेज बन जाए और जो हवा है ना वो डायगनली पास हो सके। उससे क्या होगा, आपका कैबिन जो है गाड़ी का जल्दी ठंडा होगा। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ की भाई कि कौन सी ऐसी टेक्निक है जिससे सबसे जल्दी जो है गाड़ी ठंडी होती है। उसकी एक टेक्निक है भाई, आप अपनी गाड़ी में जो पैसेंजर साइड का विंडो है ना उसको डाउन करिए पूरी तरह से, और उसके बाद जो ड्राइवर डोर है ना इसको खोलिए बंद करिए, खोलिए बंद करिए, ऐसा आपको 8 से 10 बार करना है। अब उससे होगा क्या ना, एयर का जो है एक लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, जिसके कारण जितनी भी गर्म हवा है ना वो जल्दी से बाहर निकलने की कोशिश करेगी और जितने भी कैबिन के अंदर गर्म हवा इकट्ठा हुई पड़ी है ना जल्दी से जल्दी बाहर निकल जाएगी। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, उसके बाद आपको करना है AC का इस्तेमाल, वो भी खड़ी गाड़ी में नहीं, गाड़ी चलाते हुए। गाड़ी ऑलरेडी आपकी ठंडी होनी स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद आप AC को चलाइए और ध्यान रखिए एयर सर्कुलेशन का बटन ऑफ कर दीजिए। अब उससे होगा क्या ना, बाहर भी गर्म हवा है पर जो कैबिन की जो गर्म हवा है ना उसके मुकाबले बाहर की हवा थोड़ी सी कम गर्म होगी। तो उससे क्या होगा, वो हवा भी अंदर आके थोड़ा सा जो अंदर की ज़्यादा गर्म हवा है ना उसको बाहर की तरफ पुश करेगी और उससे जो है AC भी ज़्यादा अच्छे से काम करेगा क्योंकि आपकी गाड़ी चल रही है और भाई आपकी गाड़ी एकदम से ठंडी होनी स्टार्ट हो जाएगी। ये बहुत ज़्यादा कारगर तरीका है, मैंने अप्लाई करा है बहुत बार। जब गाड़ी गर्म हो जाती है, मजबूरी में गाड़ी बाहर कहीं पार्क करनी पड़ती है धूप में, उसके बाद जब गाड़ी में बैठा ना ये टेक्निक हमेशा काम करती है और आपकी गाड़ी बहुत जल्दी ठंडी होती है। तो भाई इस चीज़ को आप भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी गाड़ी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है बाहर खड़े खड़े तो इसका आप हमेशा ध्यान रखें। एक और चीज़ होती है भाई, अगर आपकी गाड़ी रोड पे खड़ी है या आप बहुत लंबी जर्नी से आ रहे हैं तो आप कोशिश करें कि भाई अपने गाड़ी के जो टायर है ना उनकी प्रॉपर केयर करिए। अगर आपकी गाड़ी धूप में लंबे टाइम तक खड़ी रहती है ना तो टायर जो है ज़्यादा स्टिफ हो जाते हैं। हाँ, अगर आप हाईवे पे भी बहुत ज़्यादा चल रहे हैं तो भी टायर स्टिफ होते हैं क्योंकि भाई टायरों में जो प्रेशर है ना वो एकदम से बढ़ जाता है।
अब भाई बढ़ने का कारण ये है कि एयर एक्सपैंड होती है जब आपकी गाड़ी हाई स्पीड में चलती है, तो उसका आपको स्पेशली ध्यान रखना है। गर्मियों में अगर आप लॉन्ग जर्नीज कर रहे हैं ना, तो या तो आप बीच बीच में ब्रेक लीजिए ताकि वो जो टेम्परेचर बढ़ा है टायरों का वो धीरे धीरे थोड़ा सा कम हो जाए, या फिर आप बीच बीच में क्या करें, एयर प्रेशर चेक करवाते रहें किसी भी पंप में या कोई मैकेनिक अगर आपको दिखता है। उससे आपका क्या होगा, टायर फटने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम होंगे, क्योंकि गर्मियों के टाइम में ना टायर बहुत ज़्यादा फटते हैं गाड़ियों के, स्पेशली अगर वो पुराने टायर हैं। तो भाई इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, गर्मियों में बहुत ज़्यादा प्रिकॉशन लेने की आपको ज़रूरत है। साथ ही साथ अपने गाड़ी में जो आपका वाइपर फ्लूइड है और जितने भी कूलेंट है इनका लेवल भी आप चेक करते रहें टाइम टू टाइम कि भाई ये इसका कहीं लेवल डाउन तो नहीं है, क्योंकि गर्मियों में इन्हीं का सबसे ज़्यादा यूज़ होता है गाड़ी में, जो कि ये गाड़ी को ठंडा रखते हैं। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी स्पेशली, जो कि है आपका मोबाइल होल्डर से। अब देखिए कई लोगों का जो मोबाइल होल्डर है ना वो गाड़ी की जो है विंडशील्ड में लगा होता है और भाई उसमें लगा के लोग अपना नेविगेशन जो भी है अपना यूज़ कर रहे होते हैं। तो भाई उसमें आपको स्पेशली ध्यान रखना है कि फ़ोन को विंडशील्ड में ज़्यादा देर तक ना छोड़े गर्मियों के टाइम पे, क्योंकि फ़ोन जो है ना जब आपकी रोशनी पड़ती है सूरज की तो बहुत जल्दी गर्म होता है और भाई अगर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, आप यूज़ भी कर रहे हो उसे ना, तो उसके फटने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो भाई गर्मियों के टाइम पे फ़ोन के साथ थोड़ा प्रिकॉशन ले। आप AC वेंट वाले मोबाइल होल्डर यूज़ कर सकते हैं या कुछ कुछ टाइम बाद आप चेक करते रहें कि उसका टेम्परेचर बढ़ा तो नहीं है, तो ये प्रिकॉशन ज़रूर लें। साथ ही साथ अगर आप डैशबोर्ड में रखते हैं फ़ोन को तो भाई उसको ग्लव बॉक्स के अंदर रखें, ऊपर डैशबोर्ड में आप ना छोड़ें, क्योंकि उससे क्या होता है उसका टेम्परेचर बहुत जल्दी बढ़ जाता है और इसके अंदर बैटरी होती है तो भाई फटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो भाई आप ध्यान रखिए, कोई भी एक्सप्लोजिव चीज़, अपना गैस लाइटर हो गया, अपना मोबाइल हो गया या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जिसके अंदर बैटरी है, उसको डैशबोर्ड में या ऐसी जगह पर ना छोड़े जहाँ पर कंटिन्यू धूप पड़ती है। ऐसा ना हो आप गाड़ी से बाहर निकलें और आपका लाइटर जो है या फिर आपने जो परफ्यूम है उसकी बॉटल वहाँ पर छूटी है तो वो एक्सप्लोड हो सकती है, तो उसका आप ध्यान रखें। तो इन्फ्लेमेबल कोई भी चीज़ है गर्मियों में गाड़ी के अंदर ना छोड़े, प्रॉपरली सिक्योर करिए ग्लव बॉक्स के अंदर या ट्रंक में डाल दीजिए। तो भाई इन चीज़ों को आप अप्लाई करेंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी और ये चीज़ें आपको गर्मियों में आपकी गाड़ी को भी फिट रखेंगी और साथ ही साथ आपको भी गर्मी से बचाएंगी। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो में कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहे Shrideshvlogs. Thank you for watching.